Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपने चैनल HP EXAM CORNER पर आप सभी लोगों का स्वागत करती हूं। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपके एग्जाम्स की प्रेपरेशंस भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज हम HP ALLIED SERVICES के क्लास 4 करने वाले हैं। इससे पहले जो है ऑलरेडी क्लास 3 हम कर चुके हैं, तो उसमें हमने सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस किए थे जो पिछले एलाइड के एग्जाम्स में पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स, इसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए हम आज की वीडियो में भी 10 क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं, डिटेल में डिस्कस करेंगे जो कि पिछले एलाइड के एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। Name the ruler of Rampur Bushahr who received the Hangrang Valley from Tibet as a Jagir and also right to free trade between Tibet and Bushahr state. Rampur Bushahr के उस शासक का नाम बताइए जिसने तिब्बत से हंगरंग घाटी को जागीर के रूप में प्राप्त किया और तिब्बत और बूशहर राज्य के बीच मुक्त व्यापार का अधिकार भी प्राप्त किया। तो ऑप्शंस आपके सामने है। पहला है राजा शमशेर सिंह, सेकंड है राजा चत्तर सिंह, थर्ड ऑप्शन है राजा उग्र सिंह, फोर्थ ऑप्शन है राजा केहरी सिंह। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें राइट आंसर की तो ऑप्शन बी राजा केहरी सिंह जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। बूशहर रियासत की बात करें तो बूशहर रियासत की स्थापना जो है श्री कृष्ण के पुत्र प्रद्युमन ने की थी। ठीक है फ्रेंड्स, इसके अलावा अगर हम बात करें तो राजा केहरी सिंह जो है, राजा केहरी सिंह को जो है अजान बाहू कहा जाता था क्योंकि वह सीधे खड़े होकर अपने घुटने छू सकते थे। औरंगजेब ने केहरी सिंह को 1639 से लेकर 1696 ईस्वी तक जो है उन्होंने राज किया बूशहर रियासत पर और छत्रपति के किताब से उन्हें सम्मानित किया था। किसने? औरंगजेब ने। राजा केहरी सिंह की बात करें तो उन्होंने ही है जो लवी मेला जो है शुरू करवाया था। इसके अलावा बात करें तो केहरी सिंह को जो है हंगरंग घाटी तिब्बत से जागीर के रूप में मिली थी। उसने जो है तिब्बत के क्षेत्र को एक सिंध द्वारा जो है वर्तमान सीमा तक पीछे कर दिया था। तो फ्रेंड्स, ये केहरी सिंह के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। I hope आपको ये क्लियर होगा। इसके अलावा बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। तो सेकंड क्वेश्चन है, Pin Valley has been declared a national wildlife conservation park for the protection of which animal. Pin Valley को किस जानवर के संरक्षण के लिए राष्ट्रीय वन्य जीव संरक्षण पार्क घोषित कर दिया है? तो दोस्तों, पहला ऑप्शन है याक, सेकंड ऑप्शन है सेकंड ऑप्शन है पश्चिमी ट्रेम्पोलियन और थर्ड ऑप्शन है हिम तेंदुआ, फोर्थ है कस्तूरी मृग। तो दोस्तों बात करें इस क्वेश्चन के राइट आंसर की, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी स्नो लेपर्ड। तो फ्रेंड्स स्नो लेपर्ड की प्रोटेक्शन के लिए जो है पिन वैली को डिक्लेयर कर दिया है national wild life conservation park. Friends Pin valley national park जो है भारत का एक अंतर्राष्ट्रीय उद्यान है जो भारत उत्तर भारत में जो है हिमाचल प्रदेश के लाहौल और स्पीति जिले के भीतर स्थित है। फ्रेंड्स बर्फ से भरी हुई उन उच्च पहुंच की ढलानों के साथ जो है पार्क कई प्रकार के लुप्त प्राय जानवरों के लिए जो है एक प्राकृतिक निवास स्थान बन जाता है, जिसमें से क्या है हिम तेंदुआ भी एक है। तो इसी के संरक्षण के लिए जो है पिन वैली को क्या घोषित कर दिया गया है, राष्ट्रीय उद्यान घोषित कर दिया गया है। इसके अलावा मैं कुछ चीज़ें आपसे डिस्कस करना चाहती हूँ कि जो भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान था वो 1936 में जो है हेली नेशनल पार्क के रूप में स्थापित किया गया था, जिसे अब जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क उत्तराखंड के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और 1970 तक की बात करें तो 1970 तक भारत में केवल पांच राष्ट्रीय उद्यान थे और 1972 की बात करें तो 1972 में भारत में जो है वन्य संरक्षण वन्य जीव संरक्षण अधिनियम और प्रोजेक्ट टाइगर जो है लागू किया गया था। वहीं बात करें भारत में 100 प्रेजेंट में अभी 104 मौजूदा राष्ट्रीय उद्यान हैं। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें कि इनका जो क्षेत्र है, क्षेत्र कवर कितना करते हैं, तो 43,716 वर्ग किलोमीटर जो है ये क्षेत्र जो है कवर करते हैं। तो ये कुछ चीज़ें इम्पॉर्टेंट हैं और आपको पता भी होनी चाहिए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। थर्ड क्वेश्चन है, who were the earliest inhabitants of Himachal? Himachal के प्रारंभिक निवासी कौन थे? ऑप्शन है दास, निषाद और दस्यु। सेकंड ऑप्शन है कोली और मुंडा। थर्ड ऑप्शन है मेलगो मेलकोलाइट, भोटा और किरात। और थर्ड है आर्य या खस। तो दोस्तों इस क्वेश्चन के अगर राइट आंसर की हम बात करें तो ऑप्शन ए जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। यानी कि अगर हम बात करें हिमाचल की तो हिमाचल के प्रारंभिक निवासी थे दास, निषाद और दस्यु। आइए डिटेल में कुछ चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश के इतिहास उस समय में ले जाता है, हमें जो हिमाचल प्रदेश का इतिहास है वो उस समय में ले जाता है जब सिंधु घाटी सभ्यता विकसित हुई थी। इस बात की सत्यता की बात करें तो इसके प्रमाण हिमाचल प्रदेश के विभिन्न भागों में हुई खुदाई से हमें प्राप्त सामग्रियों से मिलते हैं। प्राचीन काल में इस प्रदेश के आदि निवासी जो थे दास, दस्यु और निषाद के नाम से जाने जाते थे। वहीं बात करें वैदिक काल की और खसों की तो ऋग्वेद में हिमाचल प्रदेश के प्राचीन निवासियों का जो है दस्यु दस्यु, निषाद और दास जो है के रूप में वर्णन मिलता है। दस्यु राजा शांभर के पास जो है यमुना से व्यास के बीच की पहाड़ियों में कुल 99 किले थे। दस्यु राजा शांभर की बात करें तो दस्यु राजा शांभर और आर्य राजा दिवोदास के बीच जो है 40 वर्षों तक युद्ध भी हुआ था और अंत में जीत किसकी हुई थी? तो अंत में दिवोदास ने जो है उद्ब्रज नामक स्थान पर शांभर का वध कर दिया था। तो फ्रेंड्स, अगर हम इतिहास के पन्नों को पलट कर देखें तो उसमें जो है हिमाचल के प्रारंभिक निवासी के रूप में जो है दास, निषाद और दस्यु की जो है कहानियां हमें सुनने को मिलती हैं। चलिए इसी बात पर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who transferred the seat of government from Brahmpura या फिर जिसे अब ब्रह्मपुर कहा जाता है to the new capital founded at Chamba. सरकार की सीट ब्रह्मपुरा यानी कि भरमौर से चंबा में स्थापित नई राजधानी में किसने स्थानांतरित की? तो दोस्तों ऑप्शन आपके सामने है आदित्य वर्मन, सेकंड ऑप्शन है ललित वर्मन, थर्ड ऑप्शन है साहिल वर्मन और फोर्थ ऑप्शन है पृथ्वी वर्मन। तो फ्रेंड्स बात करें राइट आंसर की तो राइट आंसर है साहिल वर्मन। इसके अलावा मैं बता दूं जो आदित्य वर्मन थे वो 620 ईस्वी में जो है चंबा के शासक थे। ललित वर्मन की बात करें तो 1143 ईस्वी में यह चंबा के शासक थे। पृथ्वी वर्मन की बात करें तो 1641 ईस्वी में यह जो है चंबा के शासक थे। साहिल वर्मन की बात करें तो 920 ईस्वी में जो है यह चंबा के शासक थे। 920 ईस्वी में जो है चंबा शहर की स्थापना की गई किसके द्वारा? साहिल वर्मन के द्वारा। तो राजा साहिल वर्मन के जो है 10 पुत्र और एक पुत्री थी, जिसकी जो उनकी पुत्री थी उसका नाम क्या था? चंपावती था। और चंपावती के नाम पर ही उन्होंने जो है चंबा शहर का नाम रखा था। फ्रेंड्स बात करें वह राजधानी जो है ब्रह्मपुर से चंबा ले गए। इसी के साथ साहिल वर्मन की पत्नी की बात करें तो उनकी पत्नी रानी नैना देवी ने जो है शहर में पानी की व्यवस्था के लिए अपने प्राणों का बलिदान दे दिया था। तब से जो रानी नैना देवी की याद में जो है वहाँ पर प्रतिवर्ष सूही मेला मनाया जाता है और इस मेले में केवल महिलाएं और बच्चे ही जा सकते हैं। इसके अलावा बात करें तो राजा साहिल वर्मन ने जो है लक्ष्मी नारायण, चंद्रशेखर, चंद्रगुप्त और कामेश्वर मंदिर का निर्माण भी करवाया है। फ्रेंड्स, युगांकर वर्मन कौन थे? तो साहिल वर्मन के सबसे बड़े पुत्र थे कौन? युगांकर वर्मन। तो ये सभी चीजें जो है चंबा के बारे में आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट बात करें, Betas are the community of professional dancers of which district? बेटा किस जिले के पेशेवर नृत्यकों का समुदाय है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं ऊना, बिलासपुर, सोलन या फिर लाहौल स्पीति। तो फ्रेंड्स बात करें राइट आंसर की तो राइट आंसर है लाहौल स्पीति। तो लाहौल स्पीति के पेशेवर नृत्यकों का समुदाय है क्या? बेटा। इसके अलावा बात करें तो किन्नौर और लाहौल स्पीति के कुछ प्रमुख जो लोक नृत्य हैं वो कौन-कौन से हैं? तो क्यांग की बात करें तो क्यांग कहाँ का सामूहिक नृत्य है? किन्नौर का सबसे लोकप्रिय सामूहिक नृत्य है क्यांग। बकयांग की बात करें तो बकयांग भी जो है किन्नौर का सामूहिक लोक नृत्य है जो कि प्राय स्त्रियों द्वारा किया जाता है। इसके अलावा मुखौटा नृत्य बात करें तो लाहौल स्पीति और किन्नौर में जो है मठों में लामाओं द्वारा जो है मुखौटा नृत्य किया जाता है। राक्षस नृत्य है, लांबर है, शेर नृत्य है, भेदन नृत्य है। इसके अलावा बात करें शांत नृत्य, शबु नृत्य, तो ये सभी नृत्यों की बात करें तो ये सब किन्नौर और लाहौल स्पीति के प्रमुख नृत्यों में से एक है। तो ये तो हो गई कुछ नृत्यों की बात। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which was the first play put on the Gaiety Theatre? Gaiety Theatre में प्रदर्शित पहला नाटक कौन सा था? ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है समय ही बताएगा यानी कि time will tell. Second option है super dead man, third option है द नॉर्मल हार्ट और फोर्थ ऑप्शन है अवेक एंड सिंग। तो फ्रेंड्स बात करें इस क्वेश्चन के राइट आंसर की तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए यानी कि टाइम विल टेल. तो फ्रेंड्स गेटी थिएटर की बात करें तो गेटी थिएटर में जो सबसे पहला नाटक था वो क्या था? टाइम विल टेल था। गेटी थिएटर की बात करते हैं तो 30 मई 1887 को जो है अंग्रेजी वास्तुकार हेनरी इरविन द्वारा जो है गेटी थिएटर डिजाइन किया गया था।
यह वास्तुकार जो है गॉथिक राइवली शैली का जो है एक उदाहरण है, यानी कि जो गेटी थिएटर है वो गॉथिक शैली में बना हुआ है। फ्रेंड्स, इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो ब्रिटिश विक्टोरियन उदाहरणों से ली गई है ये गॉथिक शैली। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यह कभी बड़े टाउन हॉल परिसर का हिस्सा हुआ करता था और इसकी क्षमता कितनी थी? 300 से अधिक लोगों की थी। फ्रेंड्स, टाइम will tell का जो मंचित पहला नाटक था, एक समय में थिएटर में जो है अंग्रेजी नाटकों की लोकप्रियता के कारण जो है शिमला के गेटी थिएटर को मक्का उपनाम भी दिया गया था। तो ये आपको याद रखना है कि गेटी थिएटर कब बना, किसके द्वारा जो डिज़ाइन किया गया था इसे, कौन सी शैली में ये बना था और इसमें पहला नाटक जो था उसका नाम क्या था, उसका नाम था टाइम will tell. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Ministry of Tribal Affairs Government of India sanctioned first Eklavya model residential school in Himachal Pradesh was opened at which place of the state? जनजातीय कार्य मंत्रालय सरकार भारत सरकार द्वारा स्वीकृत पहला एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय हिमाचल प्रदेश के राज्य के किस स्थान पर खोला गया है? तो ऑप्शंस है आपके सामने निचार, सेकंड ऑप्शन है उदयपुर, थर्ड ऑप्शन है किलाड़ और फोर्थ ऑप्शन है काजा। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन की राइट आंसर की बात करें तो इसे निचार में खोला गया है। याद रखिएगा, जो पहला एकलव्य आवासीय विद्यालय है इसे निचार में खोला गया है। आइए डिटेल में बात करते हैं कि एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय आखिरकार ये जो योजना है वो क्या है। तो फ्रेंड्स, आवासीय विद्यालय के लिए जो है भारत सरकार की यह एक योजना है। विशेष रूप से जो है पूरे भारत में अनुसूचित जनजातियों के लिए ये योजना विशेष रूप से शुरू की गई है। फ्रेंड्स, ये योजना जो है इसमें प्रमुख हस्तक्षेपों में से जो ये योजना है इसमें जो है वर्ष 1997 और 1998 में जो है इसे पेश किया गया था ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि आदिवासी छात्रों को दूर दराज के आदिवासी क्षेत्रों में जो है गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिल सके। फ्रेंड्स, भारत के संविधान के अनुच्छेद 275 वन के तहत जो है अनुदान के साथ राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में जो है ई एम आर एस स्थापित किए गए हैं और इसके लिए जो बजट था 2018 और 19 के अनुसार 50% से अधिक एस टी आबादी और कम से कम 20,000 आदिवासी व्यक्ति वाले जो प्रत्येक ब्लॉक थे उसमें वर्ष 2022 तक जो है एक एकलव्य आवासीय विद्यालय खोला जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थी ये पूरी जो योजना थी और इस योजना के तहत जो है मुख्य लाभ जो था मेनली एसटी जो कैटेगरी है उसको जो है गुणवत्तापूर्व गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिले तो उसी के लिए जो ये योजना चलाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, match list one and list two and select the correct answer from the codes given below. तो फ्रेंड लिस्ट वन है और लिस्ट वन में कुछ हमें बुक्स के नाम दिए गए हैं या फिर किसी डिपार्टमेंट का नाम दिया गया है। हमें मैच करना है कि ये किताब या फिर ये जो टाइटल है वो किससे मैच करता है। तो सबसे पहला है सिस्टा, तो सिस्टा सेकेंड ऑप्शन है the first health minister of India, third है हिमावत और फोर्थ है सती। तो इसके लिए जो ऑप्शंस दिए गए हैं राजकुमारी अमृत कौर, सेकंड है निकोलस रॉरिक, थर्ड है अमृता शेरगिल और फोर्थ है नोहरा रिचर्ड्स। तो फ्रेंड्स बात करें इस क्वेश्चन के राइट आंसर की तो ऑप्शन डी जो है बिल्कुल करेक्ट बन जाएगा, यानी कि सिस्ता जो है, Sista is related to Amrita Shergill. ठीक है, फिर बात करें the first health minister of India कौन थी, तो वो थी राजकुमारी अमृत कौर, यानी कि जो सेकंड ऑप्शन है वो ए से मिलता है। फिर बात करें हिमावत, तो हिमावत जो है किससे रिलेटेड है, निकोलस रॉरिक से रिलेटेड है। फिर बात करें सती, तो सती जो रिलेटेड है किससे रिलेटेड है, नोहरा रिचर्ड से रिलेटेड है, यानी कि C A B D is your correct answer, option D जो है बिल्कुल करेक्ट है। आइए एक एक करके बात कर लेते हैं हर एक व्यक्ति के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं राजकुमारी अमृत कौर जी के बारे में। फ्रेंड्स राजकुमारी अमृत कौर अहलूवालिया जो है भारत की राजनेता तथा स्वतंत्र भारत की प्रथम स्वास्थ्य मंत्री थी। वे स्वतंत्रता संग्राम सेनानी भी थी तथा सामाजिक कार्यकर्ता भी रह चुकी थी। वे फ्रेंड्स महात्मा गांधी की अनुयायी थी तथा 16 वर्ष तक उनकी सचिव भी रह चुकी थी। बात करें उनका जन्म जो है सेकेंड ऑफ फरवरी 1887 लखनऊ में हुआ था और उनकी मृत्यु की बात करें तो 6 फरवरी 1964 को दिल्ली में हुई थी। उनके माता-पिता की बात करें तो उनके जो पिता थे उनका नाम था हरनाम सिंह और उनकी जो माता है उनका नाम था रानी प्रिशाला कौर साहिबा। तो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी लेडी थी, बहुत ही इम्पोर्टेंट लेडी थी, बहुत सी किताबें उन्होंने लिखी हैं, बहुत ही फेमस किताबें उन्होंने लिखी हैं। अब बात करते हैं सेकंड निकोलस रॉरिक के बारे में। फ्रेंड्स, निकोलस रॉरिक की अगर हम बात करें तो निकोलस रॉरिक क्या है, एक रूसी चित्रकार, लेखक, पुरातत्विक और जो दार्शनिक जो व्यक्ति थे उनके रूप में जाने जाते हैं। फ्रेंड्स, उनका जो है अन्य आध्यात्मिक क्रियाओं से जो निकोलस रॉरिक थे वो काफ़ी प्रभावित थे तथा उनकी कलाकृतियों में जो है उनकी एक अलग छाप हमें देखने को मिलती है। फ्रेंड्स, 9 अक्टूबर 1874 को जो है सेंट पीटर्सबर्ग में उनका जन्म हुआ, किंतु लंबे समय तक वह भारत में रहे थे। उनकी मृत्यु की बात करें तो 13 दिसंबर 1947 को नगर में जो है उनकी मृत्यु हो गई। अब बात करते हैं अमृता शेरगिल की। तो फ्रेंड्स, अमृता शेरगिल की बात करें तो अमृता शेरगिल जो है भारत के प्रसिद्ध चित्रकारों में से एक थी। उनका जन्म जो है बुदापेस्ट में हुआ था। कला, संगीत व अभिनय बचपन से ही उनके साथी बन गए थे। फ्रेंड्स, बात करें कलाकार को जो है भारतीय पुरातत्विक सर्वेक्षण ने जो है 1976 और 1979 में जो है भारत के नौ सर्वश्रेष्ठ कलाकारों में उन्हें शामिल किया गया था। बात करें उनकी मृत्यु की तो उनकी मृत्यु जो है दिसंबर 1941 में लाहौर, पाकिस्तान में हो गई थी। अब बात करते हैं लास्ट नोहरा रिचर्ड्स की। नोहरा रिचर्ड्स की बात करें तो वह जो है आयरिश अभिनेत्री और थिएटर व्यवसायिका थी, जिन्हें जो है बाद में पंजाब की लेडी ग्रेगरी कहा गया था। उन्होंने जो है अपने जीवन के 60 साल क्षेत्र की संस्कृति को समृद्ध करने के लिए समर्पित कर दिए थे। फ्रेंड्स, वह 1911 में जो है पंजाब में आई और 1914 में जो है उनके शिष्य आई सी नंदा द्वारा लिखित पहला पंजाबी नाटक दुल्हन का उन्होंने निर्माण किया। फ्रेंड्स, बात करें वो कहाँ पैदा हुई थी तो फ्रेंड्स वो आयरलैंड में पैदा हुई थी और उनका जन्म जो है 29 अक्टूबर 1876 को हुआ था। बात करें उनकी मृत्यु की तो फ्रेंड्स उनकी मृत्यु 3 मार्च 1971 को हो गई थी भारत में ही। चलिए, I hope आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
नाइन्थ क्वेश्चन है, first emu breeding farm in Himachal Pradesh set up by the Easy Way with a multi level marketing company was at. Multi level marketing company Easy Way with द्वारा हिमाचल प्रदेश में पहला ईमू ब्रीडिंग फार्म स्थापित किया गया है। तो फ्रेंड्स बेसिकली हमें बताना है कि ये ईमू ब्रीडिंग फार्म कहाँ पर है। तो ऑप्शंस आपके सामने है। पहला ऑप्शन है गगरेट, सेकंड ऑप्शन है गंडवाल, सेकंड ऑप्शन है चौंतड़ा और फोर्थ ऑप्शन है सरोल। तो दोस्तों बात करें इस क्वेश्चन के राइट आंसर की तो ऑप्शन बी गंडवाल जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गंडवाल कहाँ पर है? तो डिस्ट्रिक्ट ऊना में है गंडवाल। आइए बात करते हैं इसके बारे में। तो फ्रेंड्स ये ईमू ब्रीडिंग फार्म जो है 2012 में स्थापित किया गया था। India Kunwar emu farm and hatchery ने जो है ईमू यूज, ईमू अंडे, ईमू तेल आदि की आपूर्ति और व्यापार में जो है अपार विशेषता हासिल करने के लिए जो है ये फार्म जो है स्थापित किया था। फ्रेंड्स आपूर्तिकर्ता कंपनी जो है ऊना हिमाचल प्रदेश में स्थित है और श्री महेश राणा कुंवर जो है ईमू फार्म और हैचरी के मालिक हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको पता होने चाहिए इससे रिलेटेड। आइए बात करते हैं आज के वीडियो के लास्ट क्वेश्चन की। तो आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, Telangi selection and Ribba selection etcetera are the local varieties of which dry fruit. Telangi selection और रिब्बा सिलेक्शन आदि किस सूखे फल की स्थानीय किस्में हैं? तो ऑप्शन आपके सामने है वॉलनट यानी कि अखरोट, सेकंड है पिस्ताचो यानी कि पिस्ता, थर्ड ऑप्शन है आमंड यानी कि बादाम, फोर्थ ऑप्शन है एप्रिकॉट यानी कि खुमानी। तो फ्रेंड्स बात करें इस क्वेश्चन के राइट आंसर की, तेलंगिनी सिलेक्शन और रिब्बा सिलेक्शन जो है बादाम की स्थानीय किस्में हैं। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में केवल इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, do subscribe my channel and all the best for your future exams. Thank you friends.